बोलिये राजा राम चंद्र भगवान कीजे स्री अग्य नारायन भगवान कीजे स्री कामदानात भगवान कीजे श्री अयुद्यानात भगवान कीजे कासी विश्वनात भगवान कीजे दर्शंग देव भगवान कीजे भकत और भगवान कीजे स्री कनक विहारी दाश्री महराज कीजे संत वेश्णों भगवान कीजे स्री भकत वत्सल भगवान कीजे स्री सीता रामनाम भगवान कीजे जे जे शीता राम जे जे सीता राम जे जे सीता राम पर्मा द्यक्षा स्वेम श्री यग नारायन भगवान पर्मा राध्य स्वेम प्रहूस्री सीतानात भगवान कीजे श्री चरणार विंदो में अनंत कोट शाष्टांग प्रणिपात करते हुए श्री अनंत बल्वंत वनमंत लाज जी महाराज की महती अनकंपा का आनधो करते हुए उनके श्री चरणों में अनंत प्रणिपात करते हुए परम शर्धे परम शम्मानिये परम आधर्णिये बैशनों पुल भूशन यग्य शम्मराट फ्रिश्वामी कनग्विहरी दाश्ची महाराज इस दिव्य यग्य में पधारे हुए समस्त खट दर्शन के अंतरगत आने वाले शाधुशंत जन्द मज्यस्त सभी शंत जन्द सुधिये जन्द शद्धाल उजन्द शद्धामई मापाव इवन बहिनों राश्टी उबन के फूलते फलते नोने हाल बालक बालक ओ हम सभी नित्य की भाद अपने मन को भगवान के स्री चरणार विंदों में जोड़ें जब हमारा मन भगवान के स्री चरणार विंदों से जुड़ जाएगा स्री चरणों में समरपण हो जाएगा तो हमारा मन भटकेगा नहीं हमारा मन ही तो है जो भटक जाता है हम बैठे यहाँ हैं शरीर से बैठे हैं लेकिन मन हमारा नियत्र पहुँच गया तो मन को नियंत्रत करने के लिए ये चंद महामंत्र है यदि मन को वश्मे करना है तो भगवान के समक्ष आप अपने घर में जहां भगवान विराजित हो घर में वहां नित्र इस चंद को दोराया करो किसी का मन अगर नहीं लगता है भटकता है इधर उदर जाता है तो मन को वश्मे करने के लिए ये चंद महामंत्र है हम सभी संतों ने अनभव किया है इसलिए अनभव की बात आपको बता रहे हैं तो इसे केवल चंद मत मानना ये महामंत्र का जब है हम कथा सुनने के पहले इस महामंत्र के जब के प्रती समर्बित हैं और इस जब को हम बड़ेगी भावपूर्ण विधा में आज इस दिव महा यग में हम दोहरा रहे हैं अपनी बाने इस इसको महामंत्र के रूप में हम लोग दोहरा हैं स्री तुलसी दाशी महराज ने भी अपने मन को बस में कर पाया तो इस चंद के माध्यम से अपने मन को बस में किया फिर साधरण नहीं है इसलिए हम लोग बड़े ही मनोभावशे इस चंद का गाइन करें एक और हम दूसरी और आप सब फिर देखो कथा सुनने में कितना मन लगता है और यही तो जमतकार है कि कथा सुनने में इतना मन आप सब का लग जाता है कि साथ बच जाता है आपके ते इतने जल्दी साथ बच गया कैसे बच गया यह तुलसी दाशी महराज के छंद का हमने इश्वरन किया और अपने मन को भगवान के स्री चरणों में कथा अश्रवन करने के पूर्व लगाया इसी महामंत्र का ये प्रभाव है कि हमें समय नहीं जान परता है कि कितने जल्दी समय निकल गया ऐसा ये महामंत्र है इसलिए हमें निश्चित रूप से इस मंत्र को दोहराना चाहिए गाहिन करना चाहिए श्री राम चंद्र कृपालू भजमन हरन्भव भयतारूनम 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 श्री राम चंद्र कृपालू भयतारूनम को वर्भव भयतारूनम श्री राम चंद्र कृपालू श्री राम पत्र कृपालू श्री राम चंद्र कालूनम ज्बरे अगणत आमत छ्विनाव नीलनीरच सुंदराउंक कछं प्रब्रे अगणत आमत छ्विनावनीलनीरत सुंदराउंक पटबीत मानं करड़त रूची सुची लौनी जनक सुथावरं पटबीत मानं करड़त रूची सुची लौनी जनक सुथावरं स्री राम चंद्र क्रिपानु भर्ध मन अरन भव भर्तार्मन स्री राम चंद्र क्रिपानु भर्ध मन अरन भव भर्तार्मन स्री राम चंद्र क्रिपानु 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 भर्तार्मन स्री राम चन्र क्रिपालो बग्यमन अरंभव वड़तारुम श्री राम चन्र क्रिपालो बग्यमन वड़तारुम श्री राम चन्र क्रिपालो बग्यमन स्री राम चन्र क्रिपालो बग्यमन स्री राम चन्र क्रिपालो बग्यमन उदार अंग बिवुष्ण सिर मोगुट कुंडर तिलक चार उतार अंग भिगूस नंग आजान भूज सर चाप धर्शन गान जीत खर दूशरम आजान भूज सर चाप धर्शन गान जीत खर दूशरम स्री राम चंड्र क्रिपालो बद्रमन अरन भव बद्रमन स्री राचंड्र क्रिपालो बद्रमन अरन भव बद्रमन अरन भव बद्रमन तक्रोपन गान भव बन भूज सल अबद्रमन बद्रमन स्रेपश नंवा स्ल कर्व गान तुँ हमान भव बदूण ती वदत गूलसी दास संकरव सेशलमूनी मन रर्णी क्रिपालो बद्रमन 000 जीनम येते वरत थुलसी दार्श संकर्शे सं मुनी मन रंजनम मम हिर्दय कन्य निवास कुरुका मादी खलगल कन्य नम मम हिर्दय कन्य निवास कुरुका मादी खलगल कन्य नम श्री राम चंड्र क्रिपालु भजमन भर्ण भवभयतानम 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 श्री राम चंड्र क्रिपालु भजमन भर्ण भर्वभयतानम स्टीराशन रिपालु भर्जिन्म खरंगो भर्तारुन्म स्टीराशन जे जे राम स्टीराशन जे जे राम जे जे राम वोली श्री राम चंद्र भगवाने की दे ओ हमारा मन भगवान के स्री चर्णारविंदों में समर्पित हो गया अब ये मन भटकी नहीं शक्ता है लेकिन भगवान का नाम लेना भी आवश्यक है अभी तो हमने मन को भगवान के स्री चर्णों में समर्पित किया लेकिन बानी को तो धन्न करना ही पड़ेगा इसलिए दो बार नाम दहरा ले स्रीराम जे राम जे जे राम श्री राम जे राम जे जे राम श्री राम जे राम जे जे राम स्री राव जै रावं जै जै रावं कोशल्या के प्यारे राव कोशल्या के प्यारे रा म श्रत राज तुला रे राव दश्रत राज दूलारे राम श्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे राम जे जे राम कर दो कर दो कर दो कर दो अपनी श्रन में लेलो राँ अपने शर में ले लोरा करुणा कर अपना लोरा करुणा कर अपना लोरा करुणा कर अपना लोरा मुझे सहारा देना राम स्री राम जे राम जे राम स्री राम जे राम स्री राम जे राम Jai Jai Ram बोलिय यग नारायन भगवान की जय श्रीय युद्यानात भगवान की जय श्री अनन्त बलवन्त हनमन्त लाल जी महाराज की जय जय श्री ताराण आप शबी भक्त जन श्रद्धालूजन श्री रामकथा के अंतरगत अयुद्या कांड का वह पावन प्रशंग जिस प्रशंग में हमें यह देखने समझने और सुनने को मिलता है कि चक्रवर्ती शमराच महराज श्री दश्रत आज यह सोच नहीं पा रहे हैं कि मैं क्या करूँ मैं केकई के पास जाऊं या मैं भगवान के पास जाऊं या मैं प्रधानमंत्री सुमंत्र से परामर्श लूँ मुझे करना क्या चाहिए ऐसी परिस्थिती में क्या नर्णे होना चाहिए लेकिन बहुत बात वही है न राम के इंचाहाएं सोई होई भगवान को जो कहना करना है और भगवान को जिससे जो कराना है वही होगा और प्रेरक रगवंश विभूशन प्रेरना देने वाले भगवान है और भगवान ने यह प्रेरना भी दी कि महराश्री दश्रत को को बवन जाना पड़ा को बवन में जो वारता हुई उस वारता में महराश्री दश्रत ने बोलने में थोड़ी असाउधानी वरती आप जब को यह प्रेरना मिल रही है कि हम बोलें तो सोच समझ के बोलें संतुलित सब्द बोलें संयमित भाशा का हमारे जीवन में समावेश होना चाहिए संयमित भाशा हमें बोलनी चाहिए विशम से विशम परस्थिती आजाए चाहे जैसा धर्म संकट आजाए लेकिन भाशा पर नियंतरन होना चाहिए भाशा ही समस्या है और भाशा ही समाधान है यदि संयमित भाशा का प्रियोग हम कर रहे है तो भाशा हमारे लिए समाधान है और असंयमित भाशा का यदि हम प्रियोग कर रहे है तो यही भाषा हमारे लिए समश्या है महराजश्री दश्रत की भाषा पर थोड़ा ध्यान दिया जाए महराजश्री दश्रत ने केकई को कोब भवन में जमीन पर पड़ा हुआ देखा जमीन पर पड़ी हुई है केश खुले हुए है नारी का केश खुल जाना यह संगर्श का संकेत थे इसलिए प्राया हमारे आओं माताएं केश को बांदे रहती है क्यों वह बांदे रहती है कि यही परमपरा है न केशों को बांदना चाहिए सर धकना चाहिए कुछ तो अभी धक रही है कोई बात नहीं कम से कम हमारा एक एक शब्द समझ में तो आ रहा है और सब्द केवल समझ में नहीं आ रहा है वो शब्द हर्दय परिवर्तन करने के लिए प्रेरित भी कर रहा है केश बढ़ा हुआ होना चाहिए सिर धका हुआ होना चाहिए यह स्त्रेश्ट नारी का लक्षण है नारी का केश जब खुल जाता है समाज में तो संगर्स का संकेत मिल जाता है द्रोपदी को जब समाज में लाया गया तो खुले हुए केशों में लाया गया था बोलो महा भारत हुआ कि नहीं हुआ महा भारत हुआ है और आज कोप भवन में केकई के केश खुले हुए हैं कम से कम महाराज श्री दश्रत को देख करके उससे अभिवादन करना चाहिए था महाराज दश्रत केवल पती ही नहीं है वो राष्ट पती भी है दो-दो पत हैं उनके पास केकई की दृष्टी में वो पती हैं तो केकई उस राज जी की रानी है महारानी है नागरिक्ता प्राप्त किये हुए है उससे राष्ट पती भी मनना पड़ेगा की नहीं जब राष्ट पती आता है तो उसका सम्मान किया जाता है कि नहीं लेकिन आज केकई ने उठकरके अविवादन नहीं किया अपने केसों को समहारा नहीं महराश्री दश्रत ने जब ये दसा देखी तो दश्रत जी केकई के समीम पहुँच गए केकई के जब विलकुल समीम पहुँच गए इसके बाद भी केकई ने महराश्री दश्रत के प्रती कोई सम्मान का भाव नहीं रखा बिलकुल समीम में पहुँचने पर हुँ हम सामान सिश्टाचार से वन्चित नहों हमारी कोई मांग है ये अलग बात है सिश्टाचार करना अलग बात है बोलो भई हम अपनी मांग कर रहे हैं हमें मागना चाहिए लेकिन सिश्टाचार से वन्चित नहीं होना चाहिए लेकिन आज केकई जी इतनी रूट गई इतनी रूट गई के वो सामान सिश्टाचार भी भूल गई क्यों भूल गई सामान सिश्टाचार क्योंकि जब व्यक्ति आति व्यथे तवस्था में होता है तो सामान सिश्टाचार भूल जाता है समझ गई होना है आति व्यथे तवस्था में फिर सामान सिश्टाचार उस समय रहता नहीं है शायद KKG भी इस समय अति ब्यत्य तवस्था में हैं इसलिए वो सामान सिश्चाचार भूल गें मुझे तो यही लग रहा है नहीं तो ऐसा नहीं कि अग्यानी है KKG ज्यान से परपूर्ण है हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि KKG में अग्यानता है केकई जी आज महराश्री दश्रत की ओर देखना भी नहीं चाहती हूँ लेकिन महराश्री दश्रत ने केकई से एक शब्द का ये शब्द मुझे लगता है कि महराश्री दश्रत ने ये शब्द जो केकई जीशे रामचरत मानस में एक छंद के माध्यम से कहा ये शब्द हलका है इसमें बहुत भजन नहीं है कौन सा शब्द कहीं है तुरानी रिशान हे रानी तुर रिशानी क्यों है और यतना यह नहीं कहा मैं तेरे पीछे सब कुछ करने को तयार है तेरी प्रसनता के लिए मैं कहू कहीं रंकें करहीं नरेशू तेरे पीछे में राजा को विकारी बना सकता हूं विकारी को राजा नहीं कह सकता है